नमस्कार, आप देख रहे हैं News Watch India और मैं हूं आपके साथ सत्यम गौर। हम रहें या ना रहें कल, कुछ इसी गाने को लास्ट टाइम kk गुनगुना रहे थे और पूरी महफिल सजी हुई थी। मशहूर singer kk इस गाने को गुनगुना रहे थे कि एक खबर ऐसी सामने निकल कर आई जिसके बाद सभी की आंखें नम हो गईं। खैर, आपको बता दें कि kk राणा का निधन हो गया है। ये बताया जा रहा है कि उनकी हार्ट अटैक से मौत हुई है, लेकिन कुछ तस्वीरें भी सामने निकल कर आई जिसमें साफ तौर पर kk देखे जा सकते हैं कि किस तरीके से वो पसीना पोंछ रहे हैं बार-बार, और इसी के बाद उनकी तबीयत बिगड़ जाती है और वो स्टेज पर गिर पड़ते हैं, जिसके बाद उन्हें आनन फानन में अस्पताल में भर्ती कराया जाता है, जहां पर डॉक्टर उन्हें मृत घोषित कर देते हैं। तिरपन साल के मशहूर singer kk राणा की अब निधन हो गया है, जिसके बाद पूरे फिल्म जगत में शोक की लहर देखने को मिल रही है। इसके साथ साथ अगर राजनीति जगत की बात की जाए तो यहाँ पर भी लोगों ने शोक व्यक्त किया है। अगर पश्चिम बंगाल की ममता बनर्जी की बात करें तो उन्होंने भी इस पर शोक व्यक्त किया है। इसके साथ ही राहुल गांधी ने ट्विटर हैंडल के द्वारा शोक व्यक्त किया है। बड़े-बड़े अभिनेताओं ने भी इस पर शोक व्यक्त किया है। अक्षय कुमार की बात की जाए या अजय देवगन की बात की जाए तो इन सभी कलाकारों ने शोक व्यक्त किया है। एक बड़ी क्षति हुई है फिल्म इंडस्ट्री की। एक तरफ जहां मूसेवाला की मौत के बाद अभी दूसरे मामला ये सामने निकल कर आया है जिसमें kk singer जो कि मशहूर थे उनकी अब निधन हो गई है, जिससे कि फिल्म इंडस्ट्री में दोहरा शोक देखने को मिल रहा है। फिलहाल अब उनके शव का पोस्टमार्टम कराया जा रहा है, लेकिन कयास ये लगाए जा रहे हैं कि उनकी मौत हार्ट अटैक की वजह से हुई है, क्योंकि स्टेज में भी साफ तौर पर देखा जा सकता है कि किस तरीके से वो यहाँ पर, अ, अपने आप को अनकंफर्टेबल महसूस करते हुए नजर आए, पसीना बार-बार पोंछते नजर आए, उनकी तबीयत कहीं ना कहीं बिगड़ रही थी और इसके बाद वो कुछ ही देर में गिर पड़े और जिसके बाद उन्हें आनन फानन में अस्पताल में भर्ती किया गया, जहां डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं जब ये शो चल रहा था, लाइव शो में लोग यहां पर लुत्फ उठा रहे थे और इसी दौरान एक बड़े सिंगर को देश ने खो दिया।